दोस्तों आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं class 10th की math की और हमारा ये सिक्स क्वेश्चन है। फाइव क्वेश्चन तक हमने वीडियो में कवर कर लिए हैं। अगर आपने पी-, मेरी पीछे वाली वीडियो नहीं देखी है तो उनको देखिए। सो सबसे पहले छठा क्वेश्चन हमारा क्या है class 10th की math का, यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हैं जहां कॉस ए बराबर कॉस बी, तो दिखाइए कि कोण ए बराबर कोण बी क्या होगा। ठीक, सबसे पहले हमने एक ऐसे डाय-, डायग्राम बना लिया जो कि मैंने पहले से राइट डाउन करके रखा है। ठीक, ये हमारा सी हो गया, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया। ठीक, तो सबसे पहले अब हम लोग क्या कॉस ए बराबर कॉस बी दे, सबसे पहले हम लोग क्या निकाल दें, कॉस ए निकालेंगे। कॉस ए बराबर बच्चों क्या होता है, आधार बटे कर्ण। ठीक, ए से बात कर रहे हैं, ए के सामने वाली भुजा हमेशा क्या होती है, लंब। जिस कोण से हम लोग देखते हैं उसके सामने वाली भुजा लंब होती है, तो ये क्या होगी, आधार। तो आधार हमारे कितना है, ए सी। आधार हमारा कितना है, ए सी, और कर्ण हमारा कितना है, ए बी। कर्ण हमारा कितना है, ए बी। ये हम समीकरण नंबर एक डाल देंगे। ठीक, उसके बाद हम लोग क्या निकालेंगे, कॉस बी निकालेंगे। बच्चों क्या निकालेंगे, कॉस बी। कॉस, कॉस बराबर तो हमेशा आधार बटे कर्ण ही होगा ना, लेकिन हमको ये देखना हो यहाँ क्या है, बी। अब बी से देखेंगे तो बी के सामने वाला ये क्या होगा, लंब, तो आधार यहाँ पर क्या होगा, बी सी। आधार क्या होगा बच्चों, बी सी अपान कर्ण कितना होगा, ए बी। कर्ण क्या होगा, ए बी। चूंकि सवाल में हमें दिया है कॉस ए बराबर कॉस बी है, सवाल में हमको ये दिया है, सवाल में ये हमको दिया है, दिया है क्या दिया है, कॉस ए बराबर कॉस बी। तो कॉस ए बराबर हम कितना है, ए सी अपॉन ए बी, और कॉस बी बराबर बच्चों क्या है, B C upon A B. अब बताओ ए बी से ए बी कट गया, क्या आ गया, ए सी बराबर ए बी। बताओ क्या आ गया, ए सी, मतलब जितनी हमारी ए सी है उतनी ही हमारी क्या है, ए बी। ए सी बराबर ए बी आ गए। चूंकि अगर भुजाएं बराबर हैं, अगर भुजाएं बराबर हैं तो बच्चों सम्मुख कोण, सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो कोण ए बराबर कोण बी, ये हमारा पूर्व प्रूव हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है बच्चों, आप लोगों को समझ में आया। सेवन नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे class 10th की। ठीक है, हमारा क्वेश्चन है कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ, तो one plus sine theta one minus sine theta upon one plus cos theta and one minus cos theta का मान ज्ञात कीजिए। ठीक, ये हमको सवाल दिया है, लेकिन एक नजर हमको इस सवाल पे दौड़ानी है। क्या लिखा है ये देखो बच्चों, क्या लिखा है, A plus B and A minus B की फॉर्म लिखी हुई है। ये आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? क्या A plus B और ए माइनस बी, ये लिखा है ना। कोई संख्या एक बार प्लस में है, कोई संख्या एक बार माइनस में है। ये भी देखो वही सेम संख्या प्लस में है, वही सेम संख्या माइनस में। बेटा फार्मूला एक नहीं, हम लोगों ने क्लास एट्थ में पढ़ा था ए माइनस बी मतलब A plus B and A minus B हमारा होता है फार्मूला। ठीक है, समझ में आ गया आप। अगर हमको ये वाली फॉर्म लिखी है बच्चों तो हम लोग उसको क्या लिख सकते हैं, A square minus B square. तो ये क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन, बी मतलब साइन का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा sine square theta upon one plus cos theta one minus cos theta की ये लिख सकते हैं वन, एक का square minus cos square theta. ठीक है बच्चों, अब बताओ one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, और one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, कॉस बटे साइन बच्चों क्या होता है, कॉट स्क्वायर थीटा। अब कॉस बटे साइन क्या होता है, कॉट स्क्वायर थीटा। अब बच्चों कॉट तो हमको दिया है कितना, सात बटे आठ, स्क्वायर निकाल दो कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर देंगे क्या हो जाएगा उनचास बटे चौंसठ। ये हमारा फाइनली आंसर आ गया। कितना सरल था ना बच्चों। अगर आपको ये सवाल दूसरे तरीके से भी करना, इसमें साइन की वैल्यू इससे निकाल लो, कॉस की वैल्यू निकाल दो, इसमें रख दो, तब इससे लंबा क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, उसके बाद अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।